हेलो दोस्तों, आज दिनांक 31 जुलाई 2022। आज अपने एप्पल प्लांट का अपडेट देने जा रहा हूँ। ये पौधा लगभग डेढ़ सौ दिन का हो गया है और इसमें बारिश की वजह से पत्तियाँ थोड़ी पीली पड़ गई थी, तो हमने जिंक सल्फेट दो ग्राम प्रति लीटर घोल बनाकर इस पर छिड़काव कर दिया और देखिए पत्तियाँ थोड़ी हरी हो गई हैं। इसके पहले वीडियो में बनाया था, उस समय की पत्तियाँ आप देखेंगे तो पीली थी, लेकिन अब हरी हो गई हैं। और इसमें पंद्रह दिन बीस दिन पर फंगसाइड बाविस्टीन का छिड़काव आप लोग करिए, अगर आप लोग भी पौधा लगाए हैं तो। देखिए इसकी पत्तियाँ जो है हरी हो गई हैं और इसमें अब नए नए ब्रांच भी फूट रहे हैं। देखिए ये, इसके पहले हमारा वीडियो था बहुत छोटा था ये ब्रांच, लेकिन अब इसमें अच्छा ग्रोथ हो रहा है। और मौसम थोड़ा ठंडा हो गया है, इसलिए इसका विकास देखिए, ये ये नया ब्रांच देखिए यहाँ पर, ये नया ब्रांच है। इसमें देखिए यहाँ पर नया ब्रांच, ये देखिए इसमें सब नए ब्रांच निकल रहे हैं। और इसमें बरसात का पानी थोड़ा बचाना पड़ता है, क्योंकि पानी इसके लिए थोड़ी दिक्कत करती है। ये देखिए, देखिए इस तरह का मैंने जुगाड़ बनाया था, अगले वीडियो में आप लोग बता, आप लोगों को बताया था कि अगर पौधा, पौधे को पानी से बचाना है तो इस तरह का उपाय आप लोग कर दीजिए, ताकि ग्राफ्टिंग मिट्टी से ढकने न पाए। ये देखिए, देखिए यहाँ पर ग्राफ्टिंग है, ये यहाँ पर ग्राफ्टिंग है। और हमने इस तरह से पाइप नुमा लगाकर मिट्टी को थोड़ा ऊंचा कर दिया। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग भी अपना जुगाड़ बना सकते हैं। ये प्लांट डोरसेट गोल्डन टिश्यू कल्चर है, कलम विधि द्वारा। और ये तेरह महीने में फल देगा। अगले साल इसमें फूल फल आएँगे, लेकिन रखना नहीं है, उसको तोड़ देना है, क्योंकि पौधा अभी कमज़ोर है, इसलिए फूल फल छोड़ने का मतलब कि पौधा ग्रोथ नहीं कर पाएगा। ये देखिए तो छोटे छोटे ब्रांच निकल रहे हैं, देखिए यहाँ पर यहाँ पर, देखिए यहाँ पर छोटे छोटे ब्रांच। तीन पौधा बचा है, दस पौधा मंगाए थे, सात पौधा सूख गए। ये देखिए अन्ना, ये अन्ना वैरायटी है, इसमें भी काफ़ी बढ़वार हो रहा है। बरसात की वजह से थोड़ा इसमें भी दवा डाले थे, लेकिन अब परिवर्तन है बहुत। देखिए इसमें भी इसी तरह जुगाड़ बनाए थे। दोस्तों आप लोग भी सेब का पौधा लगाए हैं, फंगसाइड बाविस्टीन का छिड़काव आप लोग करते रहिए, सबसे अच्छी दवा है बाविस्टीन। ठीक है, आज का अपडेट यहीं। मेरे चैनल को लाइक और शेयर करिए, सब्सक्राइब भी करिए। जय जवान जय किसान।